Okay so what's up guys तो 2022 जो है ऑलमोस्ट ख़त्म होने वाला है एंड ये साल बहुत सारे कांड हुए हैं, लेकिन उनमें से उनमें से एक डेट मैं पर्सनली कभी नहीं भूल सकता, जो है 8 सितंबर 2022 मेरे लाइफ का सबसे लकीएस्ट या सबसे अनलकीएस्ट दिन भी कह सकते हो तुम। जितने भी आ, मैं जितने भी लोग मेरे school से देख रहे हैं ना उनको पता है कि मैं किस चीज़ की बात कर रहा हूँ। ओके सो वीडियो को फुल स्क्रीन कर लो और ईयरफोन्स लगा लो and let the video begin.
Beats by Dallas, make it hurt.
एक नॉर्मल सा दिन था, मैं school में था, हमारा मैथ क्लास चल रहा था मोस्ट प्रोबेबली, और अचानक से हमारे केमिस्ट्री वाले teacher आते हैं और लिटरली रैंडम एक बच्चे को, ठीक है, जिसका मैं नाम तक नहीं जानता हूँ आज तक, उसी दिन मैंने जाना, <laughs> हैशटैग इंट्रोवर्ट गैंग, उसका नेम लेते हैं और पूछते हैं, हाँ भाई ईयरबड्स निकाल के मेरे हाथ में दे। वो बच्चा इंक्लूडिंग पूरी क्लास लिटरली दंग रह गए, ठीक है, सारे शौक में थे कि क्या चल क्या रहा है यहाँ। वो बच्चा कहता है कौन सी ईयरबड सर, मैं क्यों लाऊंगा। उधर से सर का रिप्लाई आता है, अच्छा कौन सी ईयरबड्स, वही ईयरबड्स जो तू पूरे school में पहन के घूम रहा था। वो बच्चा अभी भी डिनाइल में था कि ना ना सर मैं तो लाया ही नहीं हूँ, मैं तो बच्चा बच्चा हूँ। उसके बाद वो teacher जो है उस बच्चे के बैग चेक करते हैं, ठीक है, और वहां से उन्हें मिलता है वो ईयरबड्स। और हर school की तरह यहाँ भी सेम ही डायलॉग चिपका दिया जाता है, कल अपने पेरेंट्स को लेके आना फिर ही वापस मिलेगा। और ये कहकर वो वहां से चले जाते हैं। अब तुम सब सोचोगे कि इससे इससे बड़ा कांड क्या हो सकता है, लेकिन दैट्स नॉट ऑल. इस घटना के करीब दस मिनट बाद दोबारा वही सेम teacher आते हैं और उसी बच्चे से पूछते हैं ब्लूटूथ ईयरबड्स है तो कनेक्ट किससे किया, फोन कौन लाया है। मैं लिटरली दंग रह गया, ठीक है, इतना बड़ा दिमाग लगाया ना उस teacher
ने, इतना दिमाग पढ़ाने में लगा लेते फिर भी भला होता।
अब जिस बच्चे का ईयरबड्स गए थे उसने तो भाई गुस्से में आके एक दूसरे बच्चे का नाम बोल दिया, ठीक है, कि वो देखो सर वही लाया फोन, मैं तो मैंने कुछ किया नहीं, वही लाया फोन बस। अब उस बच्चे का नेम था अंकित, ठीक है। अब उसका भाई इतना बड़ा दिमाग है, उसने फोन को विंडो से बाहर फेंक दिया इससे पहले कि सर की आंख जाए उस पर, जिसकी वजह से बैग चेकिंग में फोन नहीं मिला। हमारा school एकदम ग्राउंड फ्लोर पर है, ठीक है, तो ऑब्वियसली फ़ोन विंडो से बाहर गिरा और हमारे विंडो से बाहर ही ग्राउंड था एक्चुअली, तो इसलिए फ़ोन को डैमेज नहीं हुआ। बैग चेकिंग में कुछ नहीं हुआ, आई मीन फ़ोन नहीं मिला बैग चेकिंग में, ठीक है। तो इसके बाद भी उस teacher को जो है शांति नहीं मिली, ठीक है। अब इस बीच उस teacher का अंदर पता नहीं कौन सा कीड़े उछल गए, लेकिन वो हम सबके बैग चेक करने लगे और मैं खुद उस दिन फ़ोन लाया था।
उसका एक अलग ही रीज़न है, मैं कभी और बताऊंगा। जब अंकित फ़ोन फेंक रहा था विंडो से, मैं मैं भी एक्चुअली फेंकने वाला था, लेकिन मुझे लगा कि वो भी फेंक रहा है, मैं भी फेंकूंगा, तो अगर उसका मिला तो मेरा भी उसको मिल जाएगा, आई मीन teacher को। इसलिए मैंने विंडो से फ़ोन को बाहर नहीं फेंका। बट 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 फ़ोन को तो छुपाना था, मैंने उस फ़ोन को अपने सॉक्स के अंदर डाल दिया। वो फ़ोन भी इतना कुछ बड़ा नहीं था उसका डिस्प्ले, तो या सॉक्स के अंदर इजीली फिट आ गया। इसलिए जब मेरी बैग चेकिंग हुई, मेरी बैग चेकिंग में भी फ़ोन नहीं मिला, ठीक है। और इसके बाद जो teacher थे वो चले गए वहाँ से।
Harmanım baba nerede çarşafım Gördüğüm bu pakette.
उनको भी लगा कि हाँ फ़ोन वो नहीं लाया है, शायद बस शो ऑफ करने के लिए लाए होंगे। हाँ, क्योंकि एट्थ क्लास में नॉर्मल है भाई, करते हैं लोग। अब तुम सोच रहे हो कि इससे ज़्यादा कांड क्या हो सकता है, लेकिन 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 अंकित को फ़ोन फेंकते हुए एक और बच्चे ने देख लिया था, ठीक है। वो क्लास में होते हैं ना कुछ निहायत वेले लोग जिनको कोई काम धंधा तो होता है नहीं। वैसे ही एक बच्चे ने ग्राउंड पे जाके फ़ोन उठाया और वो फ़ोन दे दिया एक दूसरे teacher के हाथ में। फिर भी हमारे केमिस्ट्री teacher के हाथ में फिर भी झमेला थोड़ा कम होता, लेकिन उसने वो फ़ोन दिया एक बहुत ही डेंजरस teacher के हाथ में। एक बार किसी को मारना चालू करते हैं ना, रुकने का नाम नहीं है। अब उस teacher ने अंकित को बुलाया और कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत, school में फ़ोन लेके आ रहे हो। जवाब में वो कहता है, नहीं नहीं सर, गलती से आ गया था, बुक्स के अंदर फ़ोन था और बुक बैग के अंदर चली गई, इसलिए। ये सुनकर उसने थोड़ी बेइज्जती और करी उसकी। <laughs> एज ऑलवेज उस teacher का काम ही है, ठीक है, बात बात पे डांटते ही रहते उसका और कोई काम धंधा नहीं है उसको। अब फिर वार्निंग देके छोड़ दिया, नॉर्मल school जैसे करते हैं, और कहा कि पेरेंट्स को लेके आना फिर मिलेगा फ़ोन। अब ये सब के बाद यही कांड दूसरे सेक्शन में भी हुआ, ठीक है, वहां भी एक बच्चा फ़ोन के साथ पकड़ा गया था। भाई मेरे को खुद ही नहीं पता था मेरे अलावा इतने सारे लोग फ़ोन लाते हैं, और मैंने किसी को पता भी नहीं था मैं फ़ोन लाता हूँ ये वगैरह। मज़े की बात तो ये थी कि ये सब घट जाने के बाद भी उस दिन किसी को पता नहीं चला कि मैं भी फ़ोन लेके आया था एक्चुअली। आ, उस कांड से बाद से मैं आज तक फ़ोन लेके नहीं गया। क्यों रिस्क लेना है भाई उतना। लेकिन इस प्योर कांड की शुरुआत हुई थी उस दिमाग से पैदल बच्चे की वजह से भाई। तो ऑफ कोर्स उसको सबने पेला है भाई, सबने धोया उसको। अरे ऐसा हो भी क्यों ना, उसको ईयरबड्स लेके पूरे school में घूमने को कहा किसने था। एनीवेज, ये I think एक काफ़ी अच्छा मेमोरी बन के रहेगा हम सभी के दिमाग में जो उस दिन school में थे। और उस टाइम ये कितना भी बुरा लगा हो, लेकिन आज ट्रस्ट मी उसी बात पे बहुत हंसी आती है। लेकिन सरप्राइजिंग की बात यह है कि इस वीडियो से पहले मेरे school के किसी बंदे को भी नहीं पता था कि मैं उस दिन फ़ोन लेके गया था। पता नहीं भाई अब क्या हुआ। Okay, so I think that's it for today. Video पसंद आई तो लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना। बाकी आज के लिए बस इतना ही, मैं चला, गुड बाय।